हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे आप लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट कभी भी बना सकते हैं। बच्चे हो या बड़े, सभी को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं वीडियो। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है। इसके अंदर डालेंगे हम गेहूं का आटा। तो यहाँ पर मैंने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। इसके अंदर अभी हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है, लाल मिर्ची पाउडर है, थोड़ा सा डालेंगे जीरा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अभी देखिए यहाँ पर ले मैंने ले लिया है भुना हुआ बेसन है ये। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच बेसन डाल दूँगी। थोड़ा सा आप चाहे तो और डाल सकते हैं। बेसन से टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो बेसन डालना बिल्कुल नहीं भूलें। आधा चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन ले लिया है, हाथ पर क्रश करके डालेंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पर ले लिया है ये सांभर का मसाला है। इसे जो है नाश्ता बना रहे हो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो अभी हम डालेंगे दो टेबल स्पून ऑयल। इससे जो है नाश्ता हमारा सॉफ्ट बनेगा। तो देखिए अच्छे से आटे में सारे मसालों को मिक्स कर देंगे। अभी थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें सख्त डो लगाना है। तो पानी एक साथ में नहीं डालें, थोड़ा थोड़ा ही डालें। और अच्छे से जो है सख्त आटा लगा के तैयार कर दिया है। इसे आप अगर आपके पास में टाइम है तो रेस्ट पर भी रख सकते हैं दस मिनट के लिए, लेकिन मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है तो मैंने इसके छः लोई बना लिए इस तरह से। और अच्छे से जो इसको गोला करते हुए अभी हम इसको बेल लेंगे। चार लोई का मैं यहाँ पर नाश्ता बनाऊंगी और दो लोई को मैं यहाँ पर साइड में रख दूँगी। उसे मैं क्या बनाऊंगी वो आगे आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आप रोटी बना लीजिए। तेल या आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने आटा इतना सख्त लगाया है कि बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो ये देखिए एक चकले के बराबर मैंने यहाँ पर रोटी बना ली है। बिल्कुल पतली रोटी बेलनी है, ज़्यादा मोटी नहीं बेले। तो देखिए चौकोर इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। तो चारों साइड को मैंने यहाँ पर बराबर कर लिया है। तो अभी हम छोटे छोटे जो हैं कट लगा देंगे और इस तरह से फिर से जो हम इस तरह से कट लगा कर तैयार करेंगे। ज़्यादा बड़े कट नहीं लगाए। तो देखिए अभी यहाँ से उठाकर इसको इस तरह से हम जो है सेप दे देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें जो है नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो जाएगा। तो सारा नाश्ता मैं इसी तरह से बना लूँगी। आपको ये रोटी जो है ज़्यादा मोटी नहीं बेलनी है, पतली ही रखनी है। तो एक बार एक रोटी से मैं आपको फिर से बता देती हूँ। तो ये देखिए फिर से रोटी मैंने बेल ली है। चारों भागों को काट लेंगे, फिर से इसको जो है यहाँ से कट कर लेंगे और कट करने के बाद फिर से इसको जो है उसी डिज़ाइन में सेव करेंगे। तो ये देखिए सारा नाश्ता हमारा जो है बनकर तैयार हो चुका है।
रोटी को पतला बेलने से नाश्ता हमारा जो है जल्दी पक के तैयार होता है, बिल्कुल भी इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये देखिए, सारे नाश्ता जो है हमारा बनके तैयार हो चुका है, इसी तरह से बनाना है हमें। तो ये देखिए, मैंने चार रोटी का इस तरह से बना के तैयार कर लिया है। तो अभी हम आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे वीडियो कैसे लग रहे हैं? वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने ले लिया है तीन टमाटर। टमाटर को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी मैं इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। अगर आपके पास में हरी मिर्ची है तो वो भी एक काट सकते हैं। तो अभी देखिए, कढ़ाई मैंने रख दी है गैस पे। इसके अंदर डालेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पर तीन चम्मच ऑयल डाल दिया है। आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच राई और एक चम्मच इसके अंदर डालेंगे जीरा। दोनों डालना ऑप्शनल है, अगर आपको कोई पसंद नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। जीरा थोड़ा सा चटकने के बाद इसके अंदर डालेंगे हम सूखे हुए कड़ी पत्ता है मेरे पास में, थोड़ा सा डाल देंगे हींग। तभी हम जो टमाटर काट के रखे थे वो डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे मसाले। तो यहाँ पर हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच फिर से मैंने इसके अंदर डाल दिया है सांभर मसाला। अच्छे से मिक्स करेंगे और बिना पानी डाले इसको ढक्कन लगाकर टमाटर को न सॉफ्ट होने तक पकाएँगे। तो ये देखिए टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। अभी देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया ये तुअर की दाल है। तुअर की दाल को मैंने एक घंटे के लिए भिगो दिया था। उसको मैंने दो सीटी लगाकर पका लिया, थोड़ा सा नमक और साथ में डाल दिया हल्दी। अच्छे से इसको पका लिया है। तो देखिए दाल हमारी पक्की तैयार हो चुकी है। दाल पकाने का काम जो है हमें आटा गूँथने से पहले ही करना होगा, क्योंकि दाल को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो अभी देखिए दाल जो है हमारे अच्छे से पक चुकी है। इसके अंदर मैंने नमक भी डाल दिया था और थोड़ा सा हींग डाल दिया था ताकि दाल जो है हमारी जल्दी पक के तैयार हो जाए। तो अभी देखिए इस मसाले के अंदर डाल देंगे इस दाल को और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो देखिए मिक्स करते हुए मुझे थोड़ी सी दाल जो है थिक लग रही है, तो इसके अंदर थोड़ा सा डाल देंगे पानी। तो उसी कुकर में मैंने थोड़ा सा पानी लेकर अच्छे से मिक्स करके डाल दिया है। तो अभी देखिए दाल में अभी जो है उबाल आने देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक्कन लगाकर इसमें जो है एक उबाल आने देंगे हम। ये देखिए दाल में अभी उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। तो अभी जो हमने रोटी का नाश्ता बना के रखे था आटा का, वो हम इसके अंदर डाल देंगे।
तो अभी हम देखिए ये ये हमारी जो है आज दाल ढोकली बन रही है। तो अच्छे से इसको ज़्यादा चलाना नहीं है, थोड़ा सा बस एक बार मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगाकर इसको 10 मिनट पकने देंगे। 10 मिनट में जो है दाल ढोकली हमारे अच्छे से पक के तैयार हो जाती हैं। तो ये देखिए 10 मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। तो देखिए हमारी ढोकली जो है अच्छे से पक चुकी है और फूल चुकी है थोड़ी सी। और अभी इसके अंदर डालेंगे हम हरा धनिया। सच में इस दाल ढोकली की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, क्योंकि हमने इसके अंदर सांभर मसाले का यूज़ किया है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, दाल ढोकली जो है हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो इसको आप गर्मा गर्म खाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। इसके अंदर डालेंगे अभी हम थोड़ा सा घी, देसी घी है ये। तो दाल ढोकली है तो देसी घी डालना बनता है फ्रेंड्स, इससे जो है दाल ढोकली का टेस्ट दस गुना बढ़ जाता है। थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड, दाल ढोकली जो है हमारी बनके रेडी हो चुकी हैं। इसके साथ में आप प्याज भी काट सकते हैं, इससे जो है बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट लगेगी। तो ये देखिए दो रोटी जो मैंने बचा के रखी थी उसकी देखिए मैंने यहाँ पर रोटी बना के तैयार कर ली है। इसके ऊपर भी थोड़ा सा डाल देंगे घी, ताकि जितने जो हमें चाकू से जो छेद किए हैं इसके अंदर सारा घी जो है एब्जॉर्ब हो जाएगा और रोटी जो है खाने में बहुत ही ज़्यादा जो है सॉफ्ट लगेगी। जब भी आप दाल ढोकली खाएँ ऊपर से इस रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करके डालें तो सच में फ्रेंड खाने में मैं आपको क्या बताऊँ, मज़ा आ जाएगा। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और एक बार जो है आप बनाकर भी देख सकते हैं। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा। बच्चे हो या बड़े सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो फ्रेंड ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो चैनल कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ।